अस्सलाम viewers, welcome to Nabisath kitchen tips and tricks channel. तो आज हम हमारे चैनल में देखने वाले हैं कि measuring cups को हम किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इससे हम measure कैसे करते हैं कि ड्राई इंग्रेडिएंट्स या लिक्विड्स को हम जो किचन में हर वक्त हम जो चिली पाउडर, रेड चिली कुछ भी हम इस्तेमाल करते हैं उसको हम किस तरह से measure करेंगे या बेक करते हैं तो केक बनाते हैं तो इसको हम इस्तेमाल कैसे करते हैं करके। तो मेरे पास है, देखिए ये चार measuring cups हैं और चार measuring स्पून आए हैं। ये सेट जो है मैंने ऑफलाइन लिया था, इसको वन करीब वन ट्वेंटी मैंने लिया था। आपको ये ऑनलाइन भी मिल जाएगा, अमेज़ॉन फ्लिपकार्ट कहीं भी मिल जाएगा आपको, मगर मैंने तो ये ऑफलाइन ही ख़रीदा था। देखिए इसके साथ इस तरह से आता है, इससे आपको इसका घूमने का भी कोई डर नहीं रहता, ये सारे इकट्ठा ही एक जगह पर रहते हैं। तो चलिए मैं इन सारी चीज़ों को आपसे शेयर करती हूँ। देखिए इस तरह से हम इसको निकाल लेते हैं। तो अब हम सबसे पहले cups का cups के बारे में जानते हैं। तो देखिए हमारा पहला कप जो है, इसी पे आपको इसका एमएल कितना है, इसकी क्वांटिटी कितनी है आपको लिखा हुआ मिलेगा। तो हमारा सबसे पहला वाला कप है वन कप, ये जो है 240 ml का है। ये आप लिक्विड से इसको measure करेंगे तो ये 240 ml आएगा। तो दूसरा वाला कप है हमारा टू थर्ड कप, ये जो है 120 ml का है। और जो थर्ड कप है वो हाफ कप है, ये जो है हमारा 60 ml का कप है। और जो फोर्थ कप है वो वन फोर्थ कप है, ये 30 ml का आता है। आपको दिख रहा होगा, देखिए सारे measuring cups पे इसका मेजरमेंट आपको लिखा हुआ मिलता है। और इसको जब हम वन फोर्थ फिल करेंगे तो आपको यहाँ पे लिखा हुआ मिलेगा वन फोर्थ कप हम इसको, इसका मेजरमेंट जो है हम वन फोर्थ कप हम इसको measure करके लेंगे तो इससे हमको फोर टेबल स्पून की मेजरमेंट आएगा। और अगर हम इसका हाफ कप लेंगे, हाफ कप लेंगे तो देखिए अगर हम इसमें हाफ कप measure करेंगे तो आपको देखिए इसकी क्वांटिटी यहीं पर एट टेबल स्पून आप measure आएगा इसका। अगर आप फुल वन कप लेंगे तो इसका सिक्सटीन टेबल स्पून आएगा। और अब हम देखते हैं हमारा अगला कप। तो ये है हमारा टू थर्ड कप, इसकी क्वांटिटी जो है लिक्विड आप इसमें measure करेंगे तो वन ट्वेंटी एम एल आएगा। अगर आप इसको हाफ लेंगे, वन फोर्थ कप लेंगे तो इसकी क्वांटिटी है फाइव फाइव टेबल स्पून और वन थर्ड टेबल स्पून, ठीक है। और अगर आप इसको टू थर्ड कप लेंगे इसका इतना, तो इसका मेजरमेंट होगा ten tablespoon and two third tablespoon. और देखिए ये जो है हमारा थर्ड कप, ये है हाफ कप, इसका 60 एम एल है इसकी क्वांटिटी लिक्विड की। और इसको आप वन फोर्थ कप फिल करेंगे तो फोर टेबलस्पून बनेगा इस, इसकी मेजरमेंट। और देखिए अब जब इसको आप वन हाफ कप इसमें आप मिलेंगे तो एट टेबलस्पून आएगा इसका। और नेक्स्ट वन फोर्थ कप है, इसकी क्वांटिटी है थर्टी एम एल। अगर इसको आप वन एट्थ कप इसका लेंगे इतना इतना तो इसकी मेजरमेंट आएगी टू टेबलस्पून। अगर आप वन फोर्थ कप लेंगे इसका मेजरमेंट तो इसकी क्वांटिटी आएगी फोर टेबलस्पून। तो मैं आपको इसको measure करके दिखाती हूँ। तो देखिए अब हम इसको वन कप इसका मेजरमेंट करेंगे। तो हम ले रहे हैं फ्लोर, आप किसी भी फ्लोर या कुछ भी आप measure कर देखो हमें हम जब वन कप का मेजरमेंट करेंगे तो इस तरह नहीं लेंगे, इस तरह फुल फिल करके हमें नहीं लेना है। हमें क्या करना है, इस तरह से किसी नाइफ की मदद से या इस तरह से हम इसको हटा लेंगे। अब ये हो चुका है हमारा वन कप। इस तरह से हम वन कप को measure करेंगे। देखिए ये हमारा वन कप मैदा हो चुका है। अब मैं आपको हाफ कप दिखाती हूँ। देखिए अब हम देखिए अब मैं आपको हाफ कप हाफ कप मैदा measure करके दिखाती हूँ। देखिए इस तरह से हम इसको फिल कर लेंगे। देखिए आप जब भी केक बनाने या किसी वजह के लिए इस तरह आप measure कर रहे हो तो इस तरह हमें कभी भी फुल नहीं लेना है, इसको इस तरह से हम कर देंगे। देखिए इस तरह से ये बन गया हमारा हाफ कप। देखिए इसका हाफ, ये हमारा वन कप और ये हमारा हाफ कप। तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो हम चलते हैं दूसरे कप के तरफ। तो देखिए अब मैं हाफ कप में राइस आपको measure करके दिखाती हूँ। देखिए हम ले रहे हैं राइस, ये जो हमारा हाफ कप वाला कप लिया है हमने, इसको भी हम इसी तरह से measure करेंगे। आप पल्सेस या ग्रेन्स कुछ भी आप measure करेंगे तो आपको एकदम फुल नहीं करना है। इस तरह से किसी स्पून की मदद से या नाइफ की मदद से आपको इस तरह से इसको निकाल देना है। ये देखिए ये बन गया हमारा हाफ कप, समझ गए ना। अब देखिए मैं इसका टू थर्ड कप दिखाने वाली हूँ। आप, आप देखिए इसी में मैं आपको दिखाने वाली हूँ टू थर्ड थर्ड कप।
देखिए, अब हम इसको इस तरह से निकाल लेंगे तो यह हमारा बना टू थर्ड कप। तो अब हमने ऑलरेडी प्लेट में हाफ कप निकाला हुआ है, तो मैं आपको वन फोर्थ कप का मेजरमेंट भी दिखा देती हूँ। देखिए, अब मैं इसको फिल कर लेती हूँ। देखिए, ये मैंने लिया है टू थर्ड कप, ये है हाफ कप और ये मैंने लिया है वन फोर्थ कप। ये हाफ कप में आप वन फोर्थ कप मिलाएंगे तो आपका बन जाएगा टू थर्ड कप। ठीक है, अब ये बन गया हमारा two third cup. One fourth cup के चार बार हम ऐड करेंगे तो हमारा बनेगा वन कप। तो आप लोगों को ड्राई इंग्रेडिएंट्स को किस तरह से cups में measure करना है ये अच्छे से समझ आ गया होगा। तो हम अब इसमें लिक्विड को किस तरह से हम आ, measure करेंगे करके देखेंगे। तो देखिए, अब मैं आपको लिक्विड किस तरह से हम इसमें measure करते हैं करके दिखाती हूँ। तो मैंने लिया है वन कप, जो है हमारा टू फोर्टी एम एल का कप है। तो मैं इसमें वाटर ऐड कर रही हूँ। देखिए, हम इसको इतना फिल करेंगे। अब ये हमारा बन चुका है one fourth cup, I mean sorry one cup. यह है टू फोर्टी एम एल का कप। और इस cups की एक और खासियत यह है कि आप अगर लेफ्ट हैंड से काम कर रहे हो तो आप इस तरह से आसानी से डाल सकते हो, या फिर फिर आप राइट हैंड से काम कर रहे हो तो इस तरह से आप आसानी से इसको पोर कर सकते हो या आसानी से ढलेगा। तो देखिए, ये हमारा वन कप हमने डाला हुआ है, ये टू फोर्टी एम एल है। इसी तरह से आप लिक्विड को measure करेंगे। ठीक है, तो चलिए हम measuring स्पून के बारे में देखते हैं। तो देखिए, ये है हमारे measuring स्पून। ये है वन टेबल स्पून और वन टीस्पून, हाफ टी स्पून और वन फोर्थ टी स्पून। आपको इसी में लिखा हुआ मिलेगा। और ये जो वन टेबल स्पून वाला स्पून है, इसको जब आप हाफ फिल करेंगे, यहाँ तक ये जो निशान है यहाँ तक आप फिल करेंगे तो ये बन जाएगा वन टीस्पून। ठीक है, जब आप फुल लोगे इस तरह से, जैसे हमने cups को measure किया था इस तरह से हम उसका हटाया था जो फिल करे थे फ्लोर, इसको जब आप हाफ फिल करेंगे तो ये बन जाएगा वन टीस्पून। ठीक है, अब नेक्स्ट है हमारा वन टीस्पून। जब ये ये वन टीस्पून है, इसी में भी आपको लिखा हुआ मिलेगा। देखिए, इसको भी आप यहाँ तक फिल करेंगे तो ये बन जाएगा हाफ टी स्पून और यह है हमारा हाफ टी स्पून। इसको जब आप यहाँ तक फिल करेंगे तो वन फोर्थ टी स्पून बनेगा।
और ये जो है हमारा वन फोर्थ टीस्पून, इसको भी आप हाफ फिल करेंगे तो बन जाएगा हमारा वन एट टीस्पून, ठीक है। मगर आप जब भी measure कर रहे हो तो इसी में हाफ मत कीजिएगा। अगर आपको हाफ टी स्पून measure करना हो तो आप हाफ टी स्पून से ही measure कीजिएगा, ये आसानी होगी measure करने में। मगर इसी में भी आप कर सकते हैं, लेकिन जब आपको करना है तो इस तरह से कर लीजिएगा, ये आसानी होगी। तो चलिए हम इसको measure करके मैं आपको दिखाती हूँ। तो, तो मैं पहले आपको वन टेबल स्पून का मेजरमेंट दिखाती हूँ। तो मैं हम अक्सर हमारे करीस में टू टेबल स्पून या वन टेबल स्पून हम चिल्ली पाउडर या कोरिएंडर पाउडर इस्तेमाल करते हैं। तो इसको हम किस तरह से measure करेंगे करके मैं आपको दिखाती हूँ। तो मैं आज one tablespoon red chilli powder measure करके दिखाती हूँ आपको। तो देखिए मैंने लिया है one tablespoon red chilli powder. अब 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 हम इस तरह से फुल फिल करके लेंगे तो ये मेजरमेंट सही नहीं होगा। तो हम क्या करेंगे, इस तरह से इसको हटा के लेंगे। देखिए अब ये बन चुका है हमारा perfect one tablespoon red chilli powder. तो देखिए अब मैं इसका हाफ आपको फिल करके दिखाती हूँ। तो देखिए मैंने अब इसमें इसके अंदर तक ही रखा हुआ है। अब ये हमारा है वन टी वन टीस्पून बन चुका है ये। मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए ये जो है वन टीस्पून है। अब मैं आपको इसी मेजरमेंट को वन टीस्पून में भी आपको वन टीस्पून के स्पून मेजरमेंट स्पून में भी आपको measure करके दिखाती हूँ। तो देखिए हमने लिया है वन टीस्पून। देखिए दो की भी क्वांटिटी जो है सेम ही है, आप देख सकते हो दो की भी क्वांटिटी सेम ही है, ठीक है। तो चलिए अब मैं आपको हाफ टी स्पून का मेजरमेंट दिखाती हूँ। हमेशा हम हमारे करीस में या कुकिंग में हम गरम मसाला इस्तेमाल करते हैं हाफ टी स्पून ऐसा। तो मैं इसको आज measure करके दिखाती हूँ इसमें। तो देखिए यह है हमारा हाफ टी स्पून, हमने लिया है हाफ टी स्पून गरम मसाला, देखिए इतना। और मैं आपको वन फोर्थ टी स्पून दिखाती हूँ। देखिए अब हम वन फोर्थ टी स्पून को measure करते हैं। हमेशा हम कुकिंग में हमारी हल्दी जो है एक चुटकी या वन फोर्थ टी स्पून का मेजरमेंट हम करते हैं। देखिए ये है हमारा वन फोर्थ टी स्पून। ये जितना होगा कि एक चुटकी हल्दी हम लेंगे ना, वो होगा ये वन फोर्थ टी स्पून। तो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। देखिए ये है हमारा वन टेबल स्पून और ये है वन टीस्पून और ये है हमारा हाफ टी स्पून और ये है हमारा वन फोर्थ टी स्पून। तो आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो मैं और एक चीज़ आपको बता देना चाहती हूँ, जो हमारे घर पर हमेशा हम इस्तेमाल करते हैं, घर में जो स्पून्स अवेलेबल होते हैं, इसी से भी आप इसका मेजरमेंट कर सकते हैं। ये measuring स्पून्स का वो मैं आपको बता देती हूँ। देखिए ये, ये इस साइज़ का तो स्पून्स हर एक के घर में आपको मिल जाएगा। ये होगा वन टेबल स्पून। अगर आप इस स्पून का measure करके देखेंगे तो वो आएगा वन टेबल स्पून। तो आप किसी भी स्पून को इस, इस साइज का स्पून जो रहता है वन टेबल स्पून measure कर सकते हैं। उसका भी हम इस तरह से हाफ ऊपर से क्लीन करके फुल उसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं। और आता है हमारा देखिए, और ये भी जो हमेशा हमारे कंटेनर्स में आते हैं जो स्पून्स, ये भी जो स्पून है ये भी वन टेबल स्पून का measure ही आता है। और जो देखिए इस तरह का स्पून जो है ये टेबल टी स्पून है। ये, ये हमेशा हम कुछ भी चीनी या कुछ भी हम इस्तेमाल करते हैं ना, इस, इस, इस साइज का स्पून हम इस्तेमाल करेंगे तो इसका measure आएगा वन टीस्पून। तो आज आप लोगों को measuring cups और measuring स्पून का कंफ्यूजन दूर हो चुका होगा। इससे आप किस तरह से ड्राई इंग्रेडिएंट्स या लिक्विड्स किस तरह से आप measure करते हैं करके आपको समझ आ गया होगा। तो thank you so much for watching. Please like, share and subscribe to my channel Nabisath Kitchen Tips and Tricks channel.